आप लोगों ने आलू के चॉप तो खाए होंगे, बट मैं आज बनाने जा रही हूँ kakode ki chop. जी हाँ दोस्तों, एकदम से ही नई रेसिपी है, तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो कैसी लगती है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखिएगा और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। नमस्ते दोस्तों, मैं ज्योति, स्वागत है आप लोगों को मेरी चैनल Jyoti das world में। तो यहाँ पर आ, मैंने लिया है ये ककोड़े। तो सबसे पहले तो हम ककोड़े को एक चाकू की मदद से इसका जो ऊपर का भाग है इस तरह से बहुत ही पतला पतला करके इस तरह से हम इसे साफ कर लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने इसे किस तरह से साफ कर रही हूँ, इस तरह से। तो इसी तरह से मैंने तीन ककोड़े लिया है और तीनों ककोड़े को मैंने अच्छे से इसका ऊपर का भाग साफ कर लिया है। अब इसे बीच में बराबर करके दो टुकड़ों में हम काट लेंगे इस तरह से। अब हम इसे धो लेते हैं और एक पैन में अब इसे धोकर इसे पैन में डाल देंगे। अब इसमें हम ऐड कर देंगे पानी और इसे उबाल लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है, बस आधा जब ये बॉईल हो जाए उसके बाद हम इसे निकाल देंगे। जब तक ये बॉईल होता रहे तो यहाँ पर मैंने छन्नी में जो सरसों के दाने हैं उसे मैंने लिया है एक बड़ी चम्मच और इसे धो लिया और साथ में मैंने हरी मिर्ची और लहसुन लिया है और ये है एक प्याज मैंने काट के लिया है, तो इसे हमने मिक्सिंग जार में रख दिया है। तो अब चेक कर लेते हैं ककोड़े को। तो देख सकते हैं ये आधा बॉईल हुआ है, यानी कि ये फिफ्टी परसेंट बॉईल हुआ है। तो इसे हम छन्नी से छान कर छान लिया और जब ये ठंडा हो जाए तब एक चम्मच की मदद से चम्मच का जो पीछे वाला हिस्सा है इससे इससे इस तरह से हम इसे इसके ये ककोड़े के बीच वाले भाग को इस तरह से हम निकाल लेंगे। देख सकते हैं इस तरह से मैं इसे निकाल रही हूँ। अंदर का जो ये भाग है ये वाला बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं चम्मच के मदद से।
अब हमें इसे फेंकना नहीं है, ये इसका बीच का जो हमने भाग इसे चम्मच की मदद से निकाला है तो हम ये वाला भाग भी उसी मिक्सिंग जार में ऐड कर देंगे, जिसमें मैंने सरसों, हरी मिर्ची, लहसुन और प्याज ऐड किया है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि अच्छे से पेस्ट बन जाए। तो चलिए इसको पेस्ट बना लेते हैं।
ওটাই তো।
तो देख सकते हैं ये पेस्ट बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे एक दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे नमक अपने स्वाद के हिसाब से। इसके बाद नमक ऐड करने के बाद इसे अच्छे से इस तरह से चम्मच की मदद से मिक्स कर लेते हैं। तो ये वाला पेस्ट तो तैयार है। तो अब इसमें हम और थोड़ा सा प्याज काट करके ऐड कर देंगे इसमें। तो अब ये वाला जो पेस्ट हमने बनाया है, इसे इस तरह से ककोड़े के बीच में बोले भाग में हम इस तरह से इसे ऐड कर देंगे। देख सकते हैं मैंने किस तरह से इसे ऐड कर रही हूँ इसके अंदर। इस तरह से इसे भर देना है। आप लोग भी ये वाला रेसिपी ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही। तो अब चलिए लेते हैं अब दो चम्मच बेसन, बड़े चम्मच का, और यहाँ पर मैंने लिया है एक चम्मच सूजी। अगर आपके पास चा, चावल का आटा हो तो आप सूजी के बदले चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं, बट मेरे पास चावल का आटा नहीं था तो मैंने सूजी यूज़ किया। तो इसके बाद इसमें हमने नमक और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। आ, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर इसीलिए ऐड किया है ताकि इसका जो रंग है थोड़ा सा खिल कर आए, और नमक अपने स्वाद के हिसाब से। इसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसका बैटर तैयार कर लेते हैं। और जो बैटर हम बनाएंगे ये एकदम से पतला भी ना हो और एकदम से गाढ़ा भी ना हो।
হবে।
उस बात को आप लोग को ध्यान रखना है। तो इस तरफ कढ़ाई में मैंने फॉर्चून का रिफाइंड ऑयल गर्म होने के लिए रखे हैं। अब आ, वो वाला जो हमने बैटर तैयार किया है चम्मच की मदद से इस तरह से ऊपर में इस तरह से इसे कवर कर देंगे और उसी में इसे ऐड रखते जाएंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने किस तरह से इसे कवर किया है। अब चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। तो तेल को, तेल जब गर्म हो जाए उसके बाद गैस को फ्लेम को एकदम से ही लो में रखना है और लो में रखकर हमें इसे कुक करना है। अगर हम गैस का फ्लेम लो नहीं रखेंगे, हाई में रखेंगे तो ये अंदर से कच्चे रहेंगे और ऊपर ऊपर ही पकेंगे तो वो अच्छे नहीं लगेंगे। इसलिए इसीलिए हमें इसे एकदम से लो में रखकर इसे कुक करना है। और जैसे ही एक साइड ये कलर चेंज हो जाए, यानी कि ये पक जाए, उसके बाद हम दूसरे साइड में इसे पलट देंगे। और ये तो पक चुका है, तो चलिए इसे अब निकाल लेते हैं। तो अब देख सकते हैं तैयार है kakode ki chop. तो बाकी जितने ककोड़े थे उसको भी हमें इसी तरह से सेम प्रोसेस में हमें इसे भी कुक कर लेना है। तो कैसी लगी आप लोगों को मेरी रेसिपी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखिएगा और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय और थैंक यू सो मच कि आप लोगों ने मेरी वीडियो को वॉच किया।